मासकार दोस्तों मैं हुरिशेब और आप देख रहे हैं टेक्नोब व्लोग है भाइसाइब यह वीडियो बहुत ही important और थोड़ी सी ऐसे मतलब close to my heart होने वाले क्योंकि Samsung ने एक नया smartphone launch किया है और आप सोचेंगे कि भई क्या नया launch किया है launch तो होते रहते हैं नहीं smartphones लेकिन Samsung के इस smartphone ने जो Chinese smartphone companies है उनको ललका रहा है कि यह रहा मैदान और यह रहा बल्वान आजाओ Chinese पहलवान तो कुछ ऐसी ही चीज Samsung ने वाइक की companies के साथ कर दिया आप यह सोचेंगे कि भई ऐसा क्या कर दिया क्यों इतना फाल्टू के ओवर एक्टिंग कर रहे हो तुम तो भाई सब Samsung ने एक smartphone launch किया है जिसका नाम है Samsung M01 इस smartphone की खास बात है इस smartphone की प्राइस जो कि है साड़े 5,000 रुपए साड़े 5,000 रुपए में क्या आता है और Samsung आपको smartphone दे रहा है एक normal smartphone नहीं एक अच्छा smartphone दे रहा है जिसमें specifications बहुत power packed है तो उसी smartphone के बारे में इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं अब बात करेंगे उसके specifications के बारे में उसके features के बारे में और उसकी price के बारे में और Chinese companies को पीछे करने में यह smartphone कैसे help कर रहा है Samsung ने M01 को हाल ही में launch का है एक दो दिन ही विए से launch हुए और आप यह online purchase कर सकते हो सबसे पहले बात करते हैं किन लोगों के लिए designed है तो यह बहुत ही basic सा entry-level smartphone है जो कि designed है जो लोग शुरू beginner है smartphone में या फिर जो हमारे senior citizens है या फिर जिनको उठाना है और रखना है और basic basic सी चीजन जैसे facebook whatsapp instagram ऐसी चीजन सर्फ करनी है online sites चलानी है website social sites वगरा apps वगरा यूज़ करने बेसिक बेसिक से तो उन लोगों के लिए बहुत ही best smartphone है और Chinese smartphone companies के अलावा और कोई दूसरी company नहीं है जो यह smartphones बनाती हो या फिर इस budget segment में 10,000 के अंडर भी smartphones बनाती हो जिसे हम आख मूंद कर खरीच सकें अब Samsung एक भरोसमन company है और एक भरोसमन company का इतने कम budget में स्मार्टफोन निकालना और दूसरी companies को challenge करना ही अपने आप में एक अच्छी बात अब बात करतें स्मार्टफोन के बारे में कि यह smartphone की design और looks कैसे है smartphone के looks और design ज्यादा impressive नहीं है बहुत ही simple सा और प्लें सा यह smartphone है मोटे मोटे बैजल आपको दिखने को मिलेंगे 5.3 इंच की HD प्लस डिस्प्ले है HD प्लस डिस्प्ले आपको यहां देखने को मिल रहे है जो कि एक अच्छी बात है क्योंकि आपको 10,000 के smartphone में HD प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती है most of the Chinese smartphone में यह चेज हो रहे है तो बहुत बहुत सही चीज है Full HD प्लस नहीं लेकिन HD प्लस ही सही camera की बात करें तो भी 8 Megapixel बैक में और 5 Megapixel का फ्रंट में camera दिया हुआ है जो कि Samsung अच्छी कासी तो नहीं लब 5000 के साब से बहुत जाद है सही है 3000 mAh की battery है जो कि 11 घंटे तक लगातार चल सकती है मतलब ऐसे phone करने और normal uses में 11 घंटे निकाल देगा समसंग का कहना है तो 3000 mAh की battery भी ठीक है स्मार्टफोन के दो वेरियंट है एक जीबी रेम और प्लस 16 जीबी इंटरनल स्टोरेज जिसकी प्राइस है आगी ऐसा smartphone market में आ गया है तो अगर आपको किसी को gift देना हो अपने माता-पिता को फिर दादा-दादी को जो basic से यूज करते हैं स्मार्टफोन वहीं उनको gaming वगरा से कोई लेना देना नहीं है काफी सस्ता सुन्दर टिकाव स्मार्टफोन है आप किसी को भी gift कर सकते हैं बच्चों के लिए भी ले सकते हैं खेर उनको तो आज गेमिंग करने होती है यह आईडिया थोड़ा ड्रॉप कर दीजेगा लेकिन बहुत अच्छा स्मार्टफोन है सस्ता इतना स्मार्टफोन यह समसंग ने निकाल है उमीद करता हूं यह information आपको अच्छे लगी होगी और आपको एक नहीं चीज के बारे में पता चला होगा अगर आप मेरी वीडियो डेली नहीं देखते और अगर आपने यह वीडियो पहली बार देखे तो मैं बता दूं कि मैं रोल्स एक ऐसी वीडियो पोस्ट करता हूं जो आपके बहुत काम की होती है और आपको अच्छे information प्रोवाइड करवाती है इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं गली वीडियो में तिल देन बाब कर दो सेंगे में करना हम ओमतों करता है